Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, SJVN limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हम लोग पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे, जो कि इस बार का अगर नंबर्स देखिएगा तो लैक्स में है। इनकम है 951.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 744 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 916 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों की इनकम में तेजी देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 398 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 362.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 387.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 554.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 382.8 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 529.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है, लेकिन नेट प्रॉफिट इस बार है, यहाँ पे देखिए रेगुलेटेड डिफरल अकाउंट से रिलेटेड उस बार जैसे मूवमेंट हुआ है, चार्ज किया है, जो कि ऐड हुआ है, जो कि four hundred thirty nine point six crore का, पिछले क्वार्टर में two hundred seventy one point seven crore का जो कि नेट प्रॉफिट है और सितंबर 22 क्वार्टर में 445 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउन है। रीजन क्या है, वही जो मैंने अभी बताया कि कंपनी को डेफरल रेगुलेटेड अकाउंट बैलेंसेस में नेट मूवमेंट हुआ, जो कि इस बार ओनली 14 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 47 करोड़ का ऐड हुआ था और उसके कारण कंपनी का प्रॉफिट ईयर ऑन ईयर में गिरावट है। EPS one point zero eight rupees का quarter on quarter year on year, quarter on quarter में तेजी है, ईयर ऑन ईयर में भी तेजी देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी यहाँ पे अच्छे रिजल्ट पेश किया, बस यहाँ पे ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा है। अगर हम प्रॉफिट मार्जिन बात करें तो ये fifty point zero five percent का है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट यहाँ पे अच्छी पेश किया। अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे तो गाइस इनकम है इस बार का, अगर देखा जाए तो इनकम है 952.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 738 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 921 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 397 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 358 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 386 करोड़ का इनकम है एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है। जिसके बाद प्रॉफिट है 441 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 270 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 451 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। EPS one point zero eight rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज किया। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट पेश किया, बस ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट में डाउन, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे चार्जेस लगा ये ऐड हुआ था, बहुत ही कम ऐड किया गया था, जो कि net movement in regulatory deferral account balances, जो कि नेट ऑफ टैक्स, जो कि इस बार कम ऐड किया, जबकि सितंबर 22 में बहुत ज़्यादा ऐड किया था, ट्रिपल टाइम्स ऐड किया गया था इस बार से। इसके कारण प्रॉफिट इस ईयर ऑन ईयर में गिरावट है। अदरवाइज कंपनी अच्छे रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।